Hello everyone, myself Anwar Ahmed and welcome you all on this platform of Adventure Z Learning. तो चलिए आज के हम लोग अपने सवाल पे आते हैं। आज का जो हमारा सवाल है वो प्रैक्टिकल ऑर्गेनिक chemistry से रिलेटेड है, Lassaigne's टेस्ट। चलिए क्या होता है मैं डिटेल में बिल्कुल डिस्कस करने वाला हूँ। In Lassaigne's extract, सबसे पहले यार क्वेश्चन आप लोग ध्यान से पढ़ना। In Lassaigne's extract of an organic compound, both nitrogen and sulfur are present, which gives blood red color with Fe3+ due to the formation of. देखो यार ये एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है प्रैक्टिकल ऑर्गेनिक chemistry का, ब्लड red colour. तो यार कहीं भी यदि ये ब्लड red colour आए तो समझ जाना ये टेस्ट ऑफ थायोसाइनेट आयन होता है, S C N minus one. तो होप आपको आंसर समझ आ गया होगा, बट थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि एस सी एन माइनस यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है। तो करेक्ट आंसर जो एक्चुअल में होता है वो आपका ये होता है। क्या होता है इस टेस्ट में हम बात कर लेते हैं पहले। तो देखो थोड़ा सा मैं डिटेल्स में भी डिस्कस करूंगा इससे रिलेटेड। सबसे पहले ये जो Lassaigne's extract है ये क्या होता है ये समझ लेते हैं। Lassaigne's extract जनरली हम लोग किसी भी organic compound में, कोई भी हमारे पास organic compound है, ओसी मीन्स organic compound, उसमें आपका हैलोजन, nitrogen, sulphur, phosphorus इस तरह के एलिमेंट्स को डिटेक्ट करने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग Lassaigne's extract का यूज करते हैं। इसमें होता क्या Lassaigne's extract में, कोई भी organic compound containing these elements, containing these elements, इनको हम लोग ट्रीट करवाते हैं सोडियम के साथ, और यहां से आपको सोडियम एक्सट्रैक्ट मिल जाता है। और इसी सोडियम एक्सट्रैक्ट को फिर हम अलग-अलग रिएजेंट से, अलग-अलग टेस्ट के हेल्प से हम बाकी एलिमेंट्स का हैलोजन, nitrogen, sulphur, phosphorus ये सब का टेस्ट कर सकते हैं। तो हम लोग फिलहाल यहाँ पे बात कर रहे हैं blood red colour with Fe3+, इसमें से कौन देता है, तो हम इसकी बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे होता क्या है यार, ये जो ब्लड red colour वाला टेस्ट है मैं इसकी बात कर रहा हूँ, इसमें Na, sulphur, carbon और nitrogen, यानी ऐसे compound which contains both sulphur and nitrogen, उसकी मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे। तो ऐसे का organic compound जिसमें sulphur nitrogen दोनों है, सबसे पहले हम इसे सोडियम से ट्रीट करवा के सोडियम थायोसाइनेट बनवा, बना लेते हैं, NaSCN। यहाँ पे Na पे प्लस वन चार्ज होता है और ये SCN whole पे, पूरे SCN whole पे चार्ज किया जाता है, माइनस वन आता है। तो NaSCN यहाँ पे हमारा बन गया, और यही NaSCN जो है ना, इसी को Fe+3 से ट्रीट करवाते हैं, और ये Fe3+ जो है वो इस सोडियम को यहाँ से रिप्लेस कर देता है, FeSCN। ये आपका Fe जो है ये प्लस थ्री स्टेट में SCN पे चार्ज माइनस वन है, तो इस तरह से ओवरऑल चार्ज इसके ऊपर आता है प्लस टू। तो ये जो compound मिला आपको, यही compound आपका ये जो कंपाउंड मिला यही आपका ब्लड red colour होता है। इसका कलर क्या होता है, ब्लड red colour. तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा blood red colour, S C N पे चार्ज माइनस वन है, एफ ई पे चार्ज प्लस थ्री है, तो ये आपका क्या बन गया, ब्लड red colour. तो याद रखिएगा ये ब्लड red colour क्या होता है, कैसे बनता है, और इंपॉर्टेंट ये जो ब्लड red colour है ये किसका टेस्ट है, ये किसका टेस्ट है, इसमें भी कंफ्यूज कर सकता है यार। तो मैं अगेन फिर से ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर कर दे रहा हूँ कि ये आपका केवल nitrogen की बात नहीं करता है, ये केवल nitrogen की बात नहीं करता है, ये nitrogen प्लस sulphur दोनों प्रेजेंट है सेम कंपाउंड में, इस चीज को कंफर्म करता है। क्योंकि हो सकता है क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता था कि ब्लड red colour जो दे रहा है it is a test of sulphur atom, nitrogen atom, नहीं, दोनों nitrogen और sulphur दोनों होना चाहिए तभी ये ब्लड red colour आपको मिलेगा। और बाकी तो करेक्ट ऑप्शन तो आपका ऑप्शन फोर हो गया, F A S C N whole two plus, but हम लोग एक बार फिर से तीनों ऑप्शन को भी एक बार देख लेते हैं। पहला ऑप्शन जो है F E four F A C N whole six whole thrice, ये भी एक इंपॉर्टेंट कंपाउंड है, इसका नाम होता है फेरी फेरोसाइनाइड, ये आपका पर्शियन ब्लू के नाम से फेमस है, पर्शियन ब्लू। ये ऑर्गेनिक chemistry में ये तीन चार जो टेस्ट है बहुत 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 इंपॉर्टेंट, बहुत कॉमन टेस्ट है, तो आप याद रखेंगे। ये पर्शियन ब्लू कहलाता है, इसका नाम फेरी फेरोसाइनाइड होता है। ये सो कंपाउंड है, अगेन ये भी एक इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये जो पर्शियन ब्लू का फॉर्मेशन हो रहा था ये nitrogen एलिमेंट का टेस्ट होता है, ओनली nitrogen, यानी किसी कंपाउंड में nitrogen एटम प्रेजेंट है या नहीं, तो उसके लिए आप ये पर्शियन ब्लू मतलब कि ये टेस्ट आप कर सकते हो। F E C N whole five N O S, ये जो है ये sulphur माइनस टू का टेस्ट होता है, और इसका कलर की हम बात करें तो इस कंपाउंड में आपको इस कंपाउंड के कारण जो कलर मिलता है वो वायलेट कलर है, and it is a test of sulphur ion, means किसी organic compound में sulphur आइटम प्रेजेंट है या नहीं, तो उसके लिए आप ये टेस्ट करवा सकते हो। ओके, इसको हम लोग नाइट्रोप्रोसाइड आयन बोलते हैं, F E C N whole five को। ये आपका ये नाइट्रोप्रोसाइड कहलाता है। इसी को जब हम लोग किसी भी organic compound containing sulphur ion present होता है तो ऐसे में यह वायलेट कलर कॉम्प्लेक्स बना देता है। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन को मैंने डिटेल्स में डिस्कस कर दिया है और होप कि यार आपको समझ में आया होगा, बहुत सारी कॉन्सेप्ट यहाँ से क्लियर हुई होगी। So thanks for watching video, hope you enjoyed the video.